हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 अक्टूबर से लेकर 17 अक्टूबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं six of cups and lead. तो देखिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहीं इमोशंस की बात करता है, फीलिंग्स की बात करता है, पास्ट की बात करता है, कहीं रिलेशनशिप्स की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे अगेन पास्ट की कोई सिचुएशन, पास्ट का कोई इंसान, पास्ट की कोई चीज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती है। कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव रह सकती है, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव रह सकती है। और इन जनरल के लिए देखिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड बहुत ही एक कोऑपरेटिव एनर्जीज़ की बात करता है। और देखिए अगेन ऐसी ही एनर्जीज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में भी रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे आपको किसी भी हेल्प, किसी भी सपोर्ट की ज़रूरत है अपने कोवर्कर्स, अपने कोलीग्स से, तो वो आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और कहीं आपके कोलीग्स, आपके कोवर्कर्स को भी किसी हेल्प, किसी सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप देते हुए दिख रहे हैं। और देखिए अगेन जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, या तो उनके साथ आपकी बॉन्डिंग बेटर हो रही है, रिलेशनशिप बेटर हो रहा है, या फिर उनके साथ अपना रिलेशनशिप बेटर करने पे आपका फोकस है। और देखिए सिक्स ऑफ कप्स के नीचे लीड का कार्ड एक अथॉरिटी, पावर पोजीशन की बात करता है, कहीं सिस्टमैटिक तरीके से, बहुत ही डिसिप्लिन तरीके से चीज़ों को करने की बात करता है। और देखिए कहीं ऐसी भी एनर्जीज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। स्पेशली पीछे अगर बहुत ही हैपहैज़र्ड मैनर से चीज़ें चल रही थी, जहाँ पे आपको लग रहा था कि कोई सिस्टम ही नहीं है, कोई डिसिप्लिन ही नहीं है, कहीं you know कोई एक तरीका ही नहीं मिल रहा आपको चीज़ों को करने का, तो इस वीक फिर से देखिए एक डिसिप्लिन तरीके से, एक सिस्टमैटिक तरीके से आप चीज़ें कर रहे हैं। कहीं कॉन्फिडेंटली आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं या बढ़ रहे हैं।
और देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पावर पोजीशन अथॉरिटी या तो आप चाह रहे हैं या फिर एक पावर पोजीशन अथॉरिटी भी आपको मिलती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं बैलेंस एंड मैनिफेस्ट। देखिए यहाँ पे मैनिफेस्ट एंड लीड दोनों ही कार्ड्स कहीं you know similar C energies की बात करते हैं। दोनों ही कार्ड्स अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करते हैं और दोनों ही कार्ड्स कहीं डीपर लेवल की एनर्जीज़ की बात करते हैं। तो देखिए सरफेस लेवल पे, प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट पे जो भी हो रहा हो, लेकिन मन ही मन आप एक बहुत कॉन्फिडेंट रखते हुए दिख रहे हैं खुद पे, यूनिवर्स पे, सर्कमस्टांसेस पे, सिचुएशन पे, और जो भी आप चाहते हैं उसके लिए एक एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेते हुए दिख रहे हैं। कहीं अपनी स्किल्स, अपने टैलेंट्स पे भी आप एक ट्रस्ट, एक फेथ रखते हुए दिख रहे हैं। और जो लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही क्लियर मैनिफेस्ट का कार्ड मैसेज देता है कि जो भी आप चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड आपके पास सारे रिसोर्सेज हैं, आपके पास सारे you know talents हैं, स्किल्स है, बट आपको उनको जानने की ज़रूरत है और आपको उनको यूटिलाइज़ करके अगेन एक एक्शन, एक इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है। और देखिए जहाँ मन ही मन अगेन मैं कहूँगी कि एक एक्शन इनिशिएटिव्स आप देना चाह रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा आपकी एक एक्टिव एनर्जीज़ हैं, वहीं सरफेस लेवल के लिए बैलेंस का कार्ड कहता है कि एक बैलेंस या तो लाना बहुत इंपॉर्टेंट है या फिर एक बैलेंस भी साथ ही साथ आप लाना चाह रहे हैं। पीछे हो सकता है कि कोई भी चीज़ आप बहुत ज़्यादा कर रहे थे या फिर आप बहुत कम कर रहे थे, अगेन उनमें ही एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं या फिर ला रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे थे, आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बिल्कुल भी एफर्ट, बिल्कुल भी मेहनत नहीं कर रहे थे। और देखिए ये जो एक दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, लेकिन कोई भी चीज़ हो सकती है जिससे रिलेटेड एक बैलेंस या तो कार्ड्स आपको कह रहे हैं लाना बहुत इंपॉर्टेंट है, या फिर एक बैलेंस आ रहा है या आप एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें भी आप ट्राई करते हुए दिख रहे हैं अपने गोल, अपने मकसद को पाने के लिए। कभी-कभी होता है ना, हम एक चीज़ करते हैं हमें रिज़ल्ट नहीं मिलता, हम दूसरी चीज़ करते हैं हमें रिज़ल्ट नहीं मिलता, फिर हम चीज़ों को कंबाइन करते हैं और जिससे हमें रिज़ल्ट मिलता है हम उसी चीज़ को फॉलो करते हैं। तो कहीं you know एक एक्सपेरिमेंटल वाली एनर्जीज़ भी इस वीक किसी चीज़ के लिए रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए दूसरी बात, बैलेंस का कार्ड कहीं सब्र की बात करता है, पेशेंस की बात करता है। और यहाँ पे देखिए मैनिफेस्ट एंड बैलेंस का कार्ड कहीं एक कॉन्ट्ररी एनर्जीज़ की बात करते हैं।
तो देखिए इन दोनों कार्ड्स को अगर हम कंबाइन करें तो आपको एक्शन लेना है, आपको इनिशिएटिव्स लेना है, लेकिन साथ ही साथ आपको रेस्टलेस नहीं होना है, आपको परेशान नहीं होना है। साथ ही साथ आपको एक सब्र, एक पेशेंस भी ज़रूर रखनी है। साथ ही साथ आपने अपने you know outcome या फिर रिज़ल्ट के साथ एक डिटैचमेंट भी ज़रूर रखनी है। जैसे कि गीता में लिखा हुआ है, कर्म करे जा फल की इच्छा ना कर। तो लिटरली ऐसी एनर्जीज़ में हो सकता है कि बहुत सारे कैंसेरियंस हैं और जो नहीं हैं उनके लिए मैसेज है कि ऐसी एनर्जीज़ में रहना इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल के लिए देखिए सारे ही कार्ड्स एक पॉजिटिव एनर्जीज़ की बात करते हैं और इस हिसाब से you know एक पॉजिटिव ही ये वीक आप लोगों के लिए जाता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगर आप किसी भी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं तो उसका रिज़ल्ट मुझे बहुत ज़्यादा इस वीक आता हुआ नहीं दिख रहा है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है न्यू मून इन जेमिनी और ये कार्ड कहता है कम्युनिकेशन is the key. तो देखिए इस वीक आप सेल्फ के साथ, लोगों के साथ बात करते वक्त क्या वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, क्या आपकी टोन है, उसका बहुत बहुत ख्याल रखें, क्योंकि देखिए कम्युनिकेशन से बहुत सारे मसले, बहुत सारी चीज़ें आपकी हल हो सकती हैं। या मैं कह सकती हूँ कि एक बेटर, एक ब्यूटीफुल कम्युनिकेशन बहुत सारे मसले, बहुत सारी चीज़ें इस वीक आपकी हल कर सकता है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से कहीं वाइट कलर आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।